हेलो दोस्तों, इस वीडियो में हम SSC CGL के मेंस में पूछे गए जो जनरल स्टडीज के क्वेश्चन हैं उनको देखने वाले हैं। ये जो प्रश्न पूछे गए हैं ये 7th मार्च 2023 के एग्जाम में पूछे गए हैं। इस चैनल में हम ऑलरेडी जो 7th मार्च को जनरल स्टडीज के क्वेश्चन पूछे गए हैं उनको शॉर्ट्स के फॉर्म में डिस्कस कर चुके हैं। इस वीडियो में उन सारी शॉर्ट्स को कंपाइल कर दिया गया है as a previous year question shorts of all the question asked on 7th March 2023। So I hope आपको ये जो कंपाइलेशन वीडियो है 7th मार्च के क्वेश्चन का यूजफुल लगेगा। Thank you for watching. Hello दोस्तों, इस प्रश्न में पूछ रहा है भारत में राज्य के महाधिवक्ता की नियुक्ति कौन करता है? जो एडवोकेट जनरल ऑफ स्टेट है उसकी नियुक्ति करते हैं ए राज्य के राज्यपाल, गवर्नर ऑफ स्टेट। आर्टिकल 165 में बताया गया है office of advocate general of state के बारे में। ये हाईएस्ट लॉ ऑफिसर हैं किसी राज्य के एंड जो गवर्नर हैं अपॉइंट करते हैं एडवोकेट जनरल ऑफ स्टेट को on the advice of council of ministers of the state. Hello दोस्तों, इस प्रश्न में पूछ रहा है वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन का संविधान कब लागू हुआ? जिस तारीख को ये लागू हुआ था हम उसे विश्व स्वास्थ्य दिवस वर्ल्ड हेल्थ डे के रूप में मनाते हैं। तो वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन का संविधान लागू हुआ बी 7 अप्रैल 1948 में। इस दिन को हम हर साल वर्ल्ड हेल्थ डे के रूप में मनाते हैं। जो 7 अप्रैल 2023 का वर्ल्ड हेल्थ डे था वो सेवेंटी फिफ्थ वर्ल्ड हेल्थ डे था एंड इस दिन का जो थीम था इस बार का वो था हेल्थ फॉर ऑल। हेलो दोस्तों, इस प्रश्न में पूछ रहा है भारत या भरत जनजाति के नाम पर भारत का नाम भारत पड़ा है, निम्नलिखित में से किस वेद में इस जनजाति, इस ट्राइब का सर्वप्रथम उल्लेख किया गया है? इस क्वेश्चन का सही उत्तर हो जाता है ए ऋग्वेद में। जो ऋग्वेद है उसमें भरता ट्राइब के बारे में बात करी गई है। ये एक अर्ली वैदिक पीरियड की ट्राइब थी जो लेटर हाफ ऑफ 2000 बीसी माने 2000 बिफोर क्राइस्ट के पीरियड में पाई जाती थी। तो इसी ट्राइब के नाम से हमारे देश का नाम भारत पड़ा। हेलो दोस्तों, इस प्रश्न में पूछ रहा है 2022 में प्रस्तावित मसौदा सूचना प्रौद्योगिकी का जो नियम है 2021 का, उसके संबंध में कौन सा स्टेटमेंट सही है? स्टेटमेंट ए है ऑनलाइन खेलों का एक स्वयं नियामक निकाय होगी और ये जो है ये के निकाय जो है इसके द्वारा जो स्वीकृत खेल हैं उनको भारत में कानूनी रूप से संचालित करने की अनुमति होगी। ये स्टेटमेंट सही है। स्टेटमेंट बी है जो ऑनलाइन गेमिंग कंपनियाँ हैं वो सट्टेबाजी नहीं कर सकती हैं, ऐसा प्रस्ताव है। ये स्टेटमेंट भी सही है। एंड स्टेटमेंट सी है नियमों के अनुसार एक से अधिक स्वयं नियामक निकाय हो सकती हैं। ये स्टेटमेंट भी सही है। तो सही उत्तर हो जाता है 2, ए, बी और सी सब सही हैं। Thank you for watching. Hello दोस्तों, इस प्रश्न में पूछ रहा है, उपरोक्त में से कोई नहीं, नोटा यानी नन ऑफ द अबव, ये मतपत्र विकल्प भारत में पहली बार कब लागू किया गया था? सही उत्तर हो जाता है सी 2013। जो सुप्रीम कोर्ट है उसमें एक केस था People's Union for Civil Liberties versus Union of India, इसका जजमेंट आया था 2013 में, जिसने डायरेक्ट किया कि जो इलेक्शंस होंगे लोकसभा के और स्टेट असेंबलीज में, उसमें नोटा का ऑप्शन दिया जाएगा, माने नन ऑफ द अबव का। जो नोटा है ये ऑप्शन पहली बार इंट्रोड्यूस करा गया था 2013 के असेंबली इलेक्शंस में, जो छत्तीसगढ़, मिजोरम, राजस्थान और मध्य प्रदेश में हुए थे और दिल्ली में हुए थे। तो ये था नोटा की रिलेटेड हिस्ट्री, इसको 2013 में पहली बार लाया गया था। Thank you for watching. Hello दोस्तों, इस प्रश्न में पूछ रहा है निम्नलिखित में से कौन सा संयुक्त राष्ट्र के विकास लक्ष्यों में से एक है? इनमें से जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स हैं वो हैं ए जीरो हंगर, ये गोल नंबर टू है। फिर आता है जलवायु कार्रवाई माने क्लाइमेट एक्शन, ये गोल नंबर थर्टीन है। फिर आता है पानी के नीचे का जीवन, ये गोल नंबर फोर्टीन है। एंड फिर आता है गुणवत्ता शिक्षा माने क्वालिटी एजुकेशन, ये गोल नंबर फोर है। तो सही उत्तर हो जाता है वन, सभी सही हैं। हेलो दोस्तों, इस प्रश्न में पूछ रहा है भूमध्य सागर माने मेडिटेरेनियन सी में उठने वाला समशीतोष्ण चक्रवात माने टेम्परेट साइक्लोन से पंजाब में वर्षा होने से किन फसलों को लाभ होता है? सही उत्तर हो जाता है ए, रबी की फसलों को। जो टेम्परेट साइक्लोन्स हैं वो इंडिया में एंटर करते हैं मेडिटेरेनियन सी से विंटर के सीजन में। ये रेनफॉल कॉज करते हैं नॉर्दर्न प्लेन्स में और स्नोफॉल करते हैं माउंटेन्स में दिसंबर और जनवरी के महीने में। ये इंपॉर्टेंट है रबी की फसलों के कल्टीवेशन में। हेलो दोस्तों, इस प्रश्न में पूछ रहा है 2011 की जनगणना के अनुसार भारत की जनसंख्या क्या है? 2011 के सेंसस के अनुसार जो भारत की पॉपुलेशन है वो है बी एक दशमलव दो एक अरब 1.21 बिलियन पीपल, माने 121 करोड़। ये जो आबादी थी ये 2011 में थी। अब जो आबादी है वो क्लोज टू है 1.4 बिलियन पीपल, माने 140 करोड़ से भी ऊपर। हेलो दोस्तों, इस प्रश्न में पूछ रहा है 103वें संवैधानिक संशोधन अधिनियम की वैधता पर सर्वोच्च न्यायालय के फैसले के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा स्टेटमेंट सही है? स्टेटमेंट ए है, इस मामले के लिए भारत के सर्वोच्च न्यायालय की संवैधानिक पीठ में पाँच न्यायाधीश शामिल थे। ये स्टेटमेंट सही है। स्टेटमेंट बी है, संवैधानिक बेंच ने तीन दो के बहुमत के साथ ईडब्ल्यूएस आरक्षण के 10 परसेंट को बरकरार रखा। ये स्टेटमेंट भी सही है। जो स्टेटमेंट नंबर सी है, ये गलत है। जजमेंट के हिसाब से जो ईडब्ल्यूएस का आरक्षण है, वो भारत के संविधान के मूल ढांचे का उल्लंघन नहीं करता है। तो सही उत्तर हो जाता है फोर, केवल ए और बी सही है। हेलो दोस्तों, इस प्रश्न में पूछ रहा है, निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद में, किस आर्टिकल में पूरे भारत में समान नागरिक संहिता, यूनिफॉर्म सिविल कोड लाने की बात करी गई है? इस क्वेश्चन का सही उत्तर है ए, अनुच्छेद 44 आर्टिकल 44। जो यूनिफॉर्म सिविल कोड है, ये एक सिंगल लॉ फॉर्मुलेट करेगा रिलीजियस कम्युनिटीज के लिए in the matter of marriage, divorce, inheritance और अडॉप्शन। तो जो यूनिफॉर्म सिविल कोड है, इसको मेंशन करा गया है संविधान के आर्टिकल 44 में, जो directive principles of state policy के अंडर आता है। हेलो दोस्तों, अगर आप SSC के जनरल स्टडीज के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो इस डिस्कशन को एंड तक देखिएगा। प्रश्न है, इनमें से हमें सही स्टेटमेंट को पहचानना है। इनमें से जो सही स्टेटमेंट है वो है ए, न्यूटन बल की एक इकाई है। जो न्यूटन है ये फोर्स का एक यूनिट है। जो फोर्स है उसका फॉर्मूला से जो सबसे फेमस है वो है force is equal to mass into acceleration, and जो फोर्स है उसका यूनिट है न्यूटन। हेलो दोस्तों, इस प्रश्न में पूछ रहा है बलबन की उपाधि किसने धारण की थी? जो बलबन है उसका असली नाम था सी उलूग खान। जो बलबन है उसको गियासुद्दीन बलबन भी कहा जाता था। ये जो है ये नाइन्थ सुल्तान था ममलूक डायनेस्टी का। इसका जो ओरिजिनल नाम था वो था बहाउद्दीन। जो बलबन है इसको दिल्ली में लाया गया था 1232 में, एंड इसको बेसिकली ये स्लेव था, इसको इल्तुतमिश द्वारा परचेज किया गया था। हेलो दोस्तों, इस प्रश्न में पूछ रहा है 1845 में किस जर्मन केमिस्ट ने दो कार्बन एटम्स वाले एक प्राकृतिक उत्पाद एसिटिक एसिड के संश्लेषण के लिए एक विधि प्राकृत की थी? इनमें से जिन्होंने विधि प्राकृत की थी वो थे डी हरमन कोल्बे। जो हरमन कोल्बे हैं इनका पूरा नाम था एडोल्फ विल्हेम हरमन कोल्बे। इन्होंने एसिटिक एसिड के प्रोडक्शन के लिए विधि प्राकृत की थी। ये एक मेजर कंट्रीब्यूटर थे to the birth of modern organic chemistry. Hello दोस्तों, अगर आप SSC के जनरल स्टडीज के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो इस डिस्कशन को एंड तक देखिएगा। प्रश्न है, पूर्वी गोदावरी क्षेत्र में कोया विद्रोह किस वर्ष में हुआ था? जो कोया विद्रोह है वो हुआ था सी 1879 से 1880 के बीच में। आप बाकी के क्वेश्चंस को यहाँ पे चेकआउट कर सकते हैं। Thank you.